नमस्कार दोस्तों, मैं DEVESH SHUKLA आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। मेरे प्यारे दोस्त, आज आपके 30 डेज चैलेंज का चौथा दिन है, जिसमें हमने जो है 3 दिन में परसेंटेज की classes जो है क्या कर ली हैं, कवर कर ली हैं। आज से आपका स्टार्ट होने वाला है profit and loss. Profit and loss का पहला दिन होगा, पहली क्लास होगी। स्टार्ट से हम लोग देखेंगे कि profit and loss होता क्या है, उसमें हमें किन किन चीज़ों को ध्यान में रखना होता है और कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उन सारी चीज़ों के ऊपर हम एक एक करके चर्चा करने वाले हैं। तो बस आपको क्या करना है, वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखना है। आज आपकी ये इंट्रोडक्शन क्लास होगी, कल से ये मान के चलिए कि आपकी जो है क्वेश्चंस कराए जाएंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं, बात करते हैं किसके बारे में बात करने वाले हैं, तो लाभ हानि के बारे में, जो सभी का फेवरेट चैप्टर होता है। वैसे ना हो तो किस में होता है, लाइफ में होता है, ठीक है। लाभ हानि जो है वैसे अगर ना माना जाए तो ये, आ, लाइफ में सभी का फेवरेट चैप्टर होता है, क्योंकि ये हर जगह पे देखा जाता है, चाहे रिश्ता हो, किसी भी प्रकार का रिश्ता हो वहाँ पर देखा जाता है, दोस्त हो, सहपाठी हो, कैसे भी लोग हों, समाज हो, गांव हो, हर जगह पे ये चीज़ें देखी जाती हैं, लाभ हानि। तो ये आपको पढ़ना बहुत ज़रूरी है और जानना भी बहुत ज़रूरी है आपके लिए, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं, बात करते हैं मेरे प्यारे दोस्त, लाभ हानि में आपको कुछ चीज़ें जानना बहुत आवश्यक होता है, जैसे कि, अ, सीपी, पहला तो आपका हो जाएगा सीपी, जिसको हम कॉस्ट प्राइस कहते हैं मेरे प्यारे दोस्त, और हिंदी में इसको हम क्या कहते हैं, क्रय मूल्य कहते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, क्रय मूल्य बोलते हैं, ठीक है। दूसरा आपका आ जाता है एसपी, जिसको अंग्रेजी में सेलिंग प्राइस कहा जाता है और हिंदी में इसको मेरे प्यारे दोस्त विक्रय मूल्य कहा जाता है। क्या कहा जाता है, विक्रय मूल्य कहा जाता है, ठीक है। ये आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है। और तीसरा आपका जो आता है मेरे प्यारे दोस्त, वो आता है प्रॉफिट। क्या आता है, प्रॉफिट, जिसको हिंदी में कहते हैं लाभ। क्या कहते हैं, लाभ। और एक आपका आता है लॉस, ठीक है, इसको हिंदी में कहते हैं हानि, ठीक है। चैप्टर का इनाम profit and loss है, तो वो दोनों तो यहाँ पे पता चल गया होगा। अभी आपके लिए इंपॉर्टेंट है कि भैया सीपी क्या है या क्रय मूल्य क्या है, एसपी क्या है या विक्रय मूल्य क्या है। ये दो चीज़ें समझना बहुत आवश्यक हो जाता है, ये चीज़ें जानना बहुत जरूरी है। नाम से आपको पता चल रहा होगा, जैसे ऊपर लिखा गया है सीपी, हिंदी में कहा गया है क्रय मूल्य। क्रय मूल्य का मतलब मेरे प्यारे दोस्त होता है जितना रुपया आप खर्च करके कोई वस्तु को खरीदते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे ये मार्कर है, अगर इसको हमने 20 रुपए में खरीदा है तो इसका क्रय मूल्य कितना है, मेरे लिए क्रय मूल्य इसका 20 रुपये है। अब इसी चीज़ को मैं उठाकर 25 रुपए में बेच दूं या फिर 15 रुपए में बेच दूं, तो जितने में मैं बेचूंगा मेरे प्यारे दोस्त वो आपका विक्रय मूल्य अर्थात एसपी कहलाएगा। समझ रहे हो? तो जो आपका वस्तु, अ, क्रय मूल्य होता है वो क्या होता है, जितने में आप खरीदते हैं। ध्यान दीजिएगा, गलती कहीं कहीं पे हो जाती है कि जैसे मान लीजिए, अ, कोई भी गाड़ी है, एक गाड़ी हमने कितने में खरीदी, बीस हज़ार रुपये में खरीदी। कितने में खरीदी मेरे प्यारे दोस्त? बीस हज़ार रुपये में एक गाड़ी हमने खरीदी। अब उस गाड़ी में थोड़ी बहुत खराबी थी तो उस खराबी को ठीक करवाया, जो लगभग हमारा पड़ा दो हज़ार रुपये में। कितने में पड़ा? दो हज़ार रुपये में पड़ा। फिर उस गाड़ी को घर पर लेकर के आए, तो घर पर लेकर के आए तो देखे कि भैया थोड़ी बहुत गंदी है, तो दूसरे दिन लेकर के उसको धुलवाए तो उसमें खर्च हुआ हमारा चालीस रुपया, ठीक है। तो अभी तो आपका जब तक आपने इन चीज़ों को नहीं खर्च किया था तब तक केवल सीपी आपका क्या था, सीपी आपका केवल बीस हज़ार रुपये था। समझ पा रहे हो बात को? जब तक आपने उसकी मेंटेनेंस नहीं करवाई थी, जब तक आपने उसको धुलवाया नहीं था, तब तक सीपी आपका कितना था, केवल बीस हजार रुपये थे। लेकिन मेरे प्यारे दोस्त, जैसे ही आपने इन सारे खर्चों को कर दिया तो आपका सीपी अब कितना हो गया है, आपका सीपी हो गया है बाईस हजार चालीस रुपये। अभी आपका सीपी कितना हो गया है, बाईस हजार चालीस रुपये। तो आप ध्यान में रखिएगा, जो आप खरीद रहे हैं वही केवल सीपी नहीं होता, उसके बाद जो आप पैसा उसमें इन्वेस्ट कर रहे हैं, जो पैसा लगा रहे हैं, मॉडिफाई करवा रहे हैं या उसका रूप परिवर्तित करवा रहे हैं, जो कुछ भी आप करवा रहे हैं मेरे प्यारे दोस्त, उन सब खर्च को भी मिला लिया जाता है। किसमें मिला लिया जाता है? सीपी में, ठीक है। ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी जरूरी है, क्योंकि आगे चल के मैं बताऊं कि भैया एक घर एक आदमी ने खरीदा, उस घर की पेंटिंग करवाई, इतने रुपए खर्च किया, फिर उसके बाद उसमें थोड़े सोफे वगैरह ये सब बदलवा दिए, चेंज करवाए, तो उसमें इतने रुपए खर्च हुए। अब फिर बता रहे हैं कि भैया चार लाख रुपए में घर उसने खरीदा था, बाद में पता चला कि गुरुजी ये बताओ आपने तो शुरू में कहा था घर चार लाख रुपए में खरीदा था, तो सीपी उसका चार लाख होना चाहिए, ये पाँच लाख सत्तर हज़ार कहाँ से हो गया? तो भैया पाँच लाख सत्तर हज़ार जो एक लाख सत्तर हज़ार एक्स्ट्रा आए हैं, वो जो मेंटेनेंस उसने करवाया है, जो उसने सोफे वगैरह को चेंज करवाया है, वही सब होगा। इसका क्या होगा मेरे प्यारे दोस्त, मेंटेनेंस का खर्चा होगा, वो भी सीपी के अंतर्गत ही क्या होगा, आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना बहुत आवश्यक हो जाता है। सीपी समझ में आया, क्रय मूल्य समझ में आया कि नहीं आया, ठीक है। जो आपके पास से खर्चा हो रहा है उसी को हम क्या कहेंगे, सीपी कहेंगे, ठीक है। अब एसपी क्या होता है, तो एसपी आप सीधी सी बात एक जान के रखिए कि जितने में आप कोई भी वस्तु, मान लीजिए इसको पूरा गाड़ी को खरीद मतलब सही करवाने में, अपने घर तक लाने में आपको बाईस हजार चालीस रुपये खर्च करने पड़े। अब मान लीजिए इस गाड़ी को आप पच्चीस हजार में बेच दे रहे हैं, कितने में बेच दे रहे हैं, पच्चीस हजार रुपये में बेच दे रहे हैं, या फिर पच्चीस में नहीं, घर पे लाए, आपको नहीं समझ में आई या कोई भी दिक्कत आ गई, आप इसको बेचना चाहते हैं और किसी ने आपके मजबूरी का फ़ायदा उठाया और उसने आपको बीस हज़ार रुपये का ऑफर दिया कि भैया बीस हज़ार में लाए थे, बीस हज़ार में देना चाहो तो दो। अब आप चाहे जितना खर्चा लगाए हों, आपकी मजबूरी है तो आप उसको बीस हज़ार रुपये में क्या कर दे रहे हैं, बेच दे रहे हैं। चाहे आप पच्चीस हज़ार में बेचें, चाहे उसको आप बीस हज़ार में बेचें, वही आपका क्या होता है, यही आपका एसपी होता है। यही आपका क्या होता है मेरे प्यारे दोस्त, एसपी होता है। इसमें एक चीज़ और भी जोड़ी जाती है मेरे प्यारे दोस्त, एमआरपी।
क्या जोड़ी जाती है? एमआरपी। एमआरपी क्या होता है मेरे प्यारे दोस्त? तो एमआरपी जो आप कोई भी वस्तु खरीदते हैं, एग्जाम्पल के तौर पे समझिए आपने एक साबुन खरीदा, क्या खरीदा? ये साबुन है। कौन सा साबुन है? जो आप मान लो कोई प्रचार नहीं कर रहे हैं, ठीक है, मान लेते हैं ये कौन सा है, ये आपका लाइफ बॉय साबुन है। कौन सा है? लाइफ बॉय साबुन। अब इसमें जब आप देखते होंगे तो यहाँ पर आपको एक्सपायरी डेट वगैरह दी होती है, वहीं पर एक छोटा सा लिखा होता है एम आर पी और लिखा कितना होता है? पंद्रह रुपये, ठीक है, कितना लिखा है? पंद्रह रुपये। लेकिन जब आप वो साबुन को खरीदने जाते हैं तो वो आपको मिल कितने में जाता है? दस रुपये में मिल जाता है, ठीक है। आप कहोगे सर यहाँ पे एमआरपी तो पंद्रह लिखा था, दस रुपये में मिल गया, तो भैया ये क्यों होता है? जब ये कहीं पे साबुन बनाया जाता है, ठीक है, साबुन बनाया जाता है तो इसका कुछ रेट फिक्स होता है कि इतने रुपए खर्चे लगे। मान लीजिए उस साबुन को बनाने में टोटल खर्चे कितने लगे? टोटल खर्चे सात रुपए के लगे। कितने लगे? सात रुपए के लगे। अब वो दुकानदार को सब जगह पे जहां पे बेच रहा है उनको कितने में बेच रहा है? नौ रुपए में बेच रहा है। कितने रुपए में बेच रहा है? कंपनी वाला। उसके खर्चे लगे थे सात रुपए, तो अब वो बेच कितने में रहा है? नौ रुपए में बेच रहा है। तो जो आस पड़ोस के लोग होंगे मेरे प्यारे दोस्त, वो नौ रुपए में खरीद के उसको दस रुपए में तो बेच सकते हैं, नज़दीक के लोग होंगे। लेकिन जब वही चीज़ कहाँ जाएगी? थोड़ी दूर जाएगी। अब थोड़ी दूर जाएगी तो ट्रांसपोर्ट का खर्चा आएगा और भी सारे खर्चे आएंगे। तो अगर वो आदमी भी दस रुपए में बेचेगा तो उसको कोई प्रॉफिट भी नहीं होगा, उस दुकानदार को तो कोई प्रॉफिट नहीं होगा, क्योंकि वो बेचारा, अब सोच लीजिए कि उत्तर प्रदेश में कोई सामान बने और वो कहाँ पर जाके बिक रहा है, वो <coughs> तमिलनाडु में जाके बिक रहा है। तो अभी जो रेट उसका उत्तर प्रदेश में होगा वही रेट जो है तमिलनाडु में तो हो नहीं सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि वो चीज़ें जो है क्या हो जाती हैं, दूर जाती हैं, ट्रांसपोर्ट का खर्चा लगता है और सारे खर्चे लगते हैं, टैक्स वगैरह भरना पड़ता है। तो इस वजह से क्या होता है मेरे प्यारे दोस्त, उसका रेट बढ़ जाता है। तो अभी मान लीजिए एमआरपी पंद्रह था, आप उत्तर प्रदेश के निवासी थे तो आपको दस रुपये में मिल गया। वही चीज़ जब तमिलनाडु में बिकेगी तो वही चीज़ हो सकता है बारह रुपये में बिके, या हो सकता है कहीं मान लीजिए असम वगैरह में बिक रही है तो वही चीज़ कितने में बिकेगी मेरे प्यारे दोस्त, तेरह या चौदह रुपये में बिकेगी। और मान लीजिए देश से बाहर हो गई तो पंद्रह रुपए में भी बिक सकती है, ठीक है। तो इसीलिए क्या किया जाता है, एमआरपी को बढ़ा के रख दिया जाता है, ठीक है। एमआरपी का भी रोल होता है, वो आगे चल के आपको समझाएंगे। तो अभी फिलहाल आप समझिए सीपी, एसपी और मेरे प्यारे दोस्त profit and loss. CP समझ में आ गया, एसपी समझ में आ गया। सीपी का मतलब जो आपने खर्च किया, जो आपने जितने रुपए में सामान को खरीदा उसके बाद जो खर्चा लगाया वो आपका क्या हो जाता है, सीपी हो जाता है। वही चीज आपका एसपी में होता है। क्या होता है, जितने रुपए में आप किसी भी वस्तु को बेच देते हैं अपने पास से, वही आपका एसपी होता है। चाहे आप वो प्रॉफिट में बेच रहे हो, चाहे आप उसे कितने में बेच रहे हो, लॉस में बेच रहे हो, ठीक है। तो ये चीजें आपको ध्यान में रखनी है। अब बात करते हैं profit and loss के बारे में, जो आपको पता है लेकिन थोड़ा हम इसको आ, किताबी भाषा में भी जानने का प्रयास करते हैं। अगर उसमें जान के रखेंगे तो ये सारी चीज़ें क्वेश्चंस में जो है काफ़ी ज़्यादा काम आएंगी। हम्म हम्म, यह अधूरा का है, हाँ इसको भी लिख देते हैं। इसका मतलब होता है अंकित मूल्य। क्या होता है? अंकित मूल्य, ठीक है। चलिए अब हम लोग क्या देखने वाले थे, पहले तो देखने वाले थे प्रॉफिट के बारे में। प्रॉफिट होता क्या है, तो आप यहां पे पहले देखेंगे प्रॉफिट होता है मेरे प्यारे दोस्त, प्रॉफिट होता है जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल समझते हैं कि कोई वस्तु आपने सौ रुपए में खरीदी, सौ रुपए में खरीदी। अब आपने इसको खरीदा है तो ये क्या हुआ आपका सीपी हुआ, ठीक है। अब आपने उसको जो है, आप घर पर लेकर आए, किसी को बहुत ज़्यादा बेहतर लगी, अच्छी लगी, पसंद आई और वो आपसे खरीदना चाहता है, लेकिन आप उसे बेचना नहीं चाहते, तो उसने ऑफर किया कि भैया ऐसा है, हम इसको आप एक सौ बीस रुपये हम आपको देंगे, आप ही हमें दे दीजिए। तो आपने क्या किया, एक सौ बीस रुपये में उसे बेच दिया। तो अब आपका एसपी कितना हो गया, एक सौ बीस रुपये हो गया। खरीदे कितने में थे, सौ रुपये में, बेच कितने में रहे हो, एक सौ बीस रुपये में। अब ये बताओ कि आपको लाभ हो रहा है कि हानि हो रहा है। देखने से ही पता चल रहा है कि सौ में खरीद के एक सौ बीस में बेच रहे हो तो बीस रुपए का क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है। अब बीस रुपए का लाभ आपको कैसे पता चला, कैसे पता चला? आपने क्या किया, एक सौ बीस में से सौ रुपए को माइनस कर दिया तो आपको पता चला कि भैया बीस रुपए का क्या हुआ है, प्रॉफिट हुआ है। वही फार्मूला उठाकर यहां पर रख देते हैं, एक सौ बीस आगे रखा गया तो एक सौ बीस क्या था मेरे प्यारे दोस्त, तो सेलिंग प्राइस, तो आप लिखेंगे एसपी। अब सौ रुपये क्या था, सौ रुपये को आपने पीछे रखा है ना, यहाँ पे देखिए पीछे रखा है, तो सौ रुपये क्या था, सीपी। तो सी एस पी में से जब हम सीपी को माइनस करते हैं मेरे प्यारे दोस्त तो हमारा प्रॉफिट निकल के आता है। ये आपका पहला फार्मूला रहा, कोई दिक्कत? जब आप एसपी में से सीपी को माइनस करते हैं तो आपका प्रॉफिट निकल के आता है, ये आपका पहला फार्मूला रहा, ठीक है। अब दूसरे फार्मूले के बारे में बात करते हैं, तो दूसरा फार्मूला हमारा क्या है, लॉस को लेकर के। किसको है, लॉस को लेकर के। तो मेरे प्यारे दोस्त आप ध्यान रखिए कि जैसे मान लीजिए कोई वस्तु आपने कितने रुपए में खरीदी, वही चीज फिर लेकर के चलते हैं कि कोई वस्तु आपने सौ रुपए में खरीदी, कितने में खरीदी, सौ रुपए में खरीदी, तो ये आपका क्या हुआ, आपने खरीद रखा है तो ये आपका सीपी हुआ, ठीक है। सौ में आपने खरीदा तो ये आपका सीपी हुआ। अब मान लीजिए उस वस्तु को आप घर पर लेकर के आए, अब आपको नहीं समझ में आ रहा है, आपके घर वाले डांट रहे हैं क्यों ले आए, कैसे ले आए, बिना पूछे क्यों काम कर देते हो, ये है वो फलाना धमका, या फिर आपको वो चीज़ें पसंद नहीं आई तो आप घर पे आके उसको बेचना चाहते हैं, अब उतना दूर आप जाना नहीं चाहते हैं, तो आपने पड़ोसी को क्या किया, मूर्ख बनाया, आपने अपने पड़ोसी को गोगा बनाया और आपने क्या किया कि भैया इस वस्तु को खरीद लो। तो उसने कहा कि बताओ कितने में था, तो आपने कहा कि इसको हमने एक सौ दस रुपये में खरीदा था और अब हम आपको ये जो है नब्बे रुपये में क्या करेंगे, बेच देंगे। पड़ोसी तैयार हो गया कि भैया बीस रुपये कम में मिल रहा है तो हम क्या करें, इसे खरीद लेते हैं। तो उसने क्या किया, खरीद लिया। अब जब खरीदा तो ये क्या हुआ, ये एसपी हो गया, ठीक है।
आपने सौ रुपए में खरीदा तो ये आपका क्या हुआ, सीपी हुआ, और आपने इसे नब्बे रुपए में बेचा तो ये आपका क्या हुआ, एसपी हुआ। समझ में आ रही बात? अभी थोड़ा और भी बताएंगे। पड़ोसी के लिए ये आपका क्या है, ये पड़ोसी के लिए ये सीपी हो जाएगा। अब पड़ोसी मान लीजिए उसे कितने में बेच रहा है, सौ रुपए में बेच रहा है, तो वो उसका एसपी हो जाएगा। ये चैन चलता रहता है, जो अभी आपको जानने की जरूरत नहीं, जब क्वेश्चन आएगा तो वो चीजें भी आपको मैं क्या करूंगा, बता दूंगा। बिल्कुल घबराना नहीं है, एक एक करके सारी चीजें क्लियर करूंगा। अभी आप फिलहाल ये समझिए कि आपने किसी वस्तु को सौ रुपए में खरीदा था तो वो आपका क्या हुआ, सीपी हुआ, और आपने उसको नब्बे रुपए में बेच दिया तो एसपी हुआ। अब बताइए सौ रुपए में आप कोई वस्तु खरीद कर नब्बे रुपए में बेच रहे हैं तो आपको प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है? बताइए, लाभ हो रहा है या हानि हो रहा है? तो आप कहेंगे भैया सौ में खरीदे नब्बे में बेच रहे हैं, हानि तो हो रहा है। कैसे, कितने रुपए का हानि हो रहा है? तो आपने कहा दस रुपए का हानि हो रहा है। कितने का हो रहा है? दस रुपए का हानि हो रहा है। कैसे पता चला कि दस रुपए का हानि हो रहा है? आपने क्या किया, सौ रुपए में से नब्बे रुपए को माइनस कर दिया तो आपको पता चला कि भैया दस रुपए का क्या हो रहा है, हानि हो रहा है। अब देखिए आपने सौ को कहाँ रखा है, आगे, और सौ आपका था क्या, सीपी, तो यहाँ पर रखेंगे सीपी, माइनस लगा था तो माइनस लगाएंगे। अभी आपने नब्बे को पीछे रखा है तो नब्बे आपका क्या था, एसपी, तो एसपी को पीछे रखेंगे मेरे प्यारे दोस्त। यही आपका फार्मूला बन जाएगा कि लॉस बराबर क्या होता है मेरे प्यारे दोस्त, तो लॉस बराबर आपका हो जाता है सीपी माइनस एसपी। क्या हो जाता है, सीपी माइनस एसपी। ये आपका दूसरा फार्मूला हो जाता है, ठीक है। पहला आपका आया प्रॉफिट बराबर एसपी माइनस सीपी, दूसरा आपका आया लॉस बराबर सीपी माइनस एसपी, ठीक है। ये आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। अब चलिए हम क्या करते हैं, अभी आपने प्रॉफिट देख लिया, लॉस देख लिया, क्रय मूल्य देख लिया, विक्रय मूल्य देख लिया, ठीक है, और आपने अंकित मूल्य को समझ लिया। अंकित मूल्य की अभी आवश्यकता नहीं पड़ेगी, जैसे ही आपको आवश्यकता पड़ेगी वो भी चीजें मैं आपको क्लियर करवाते हुए चलूंगा, ठीक है। एग्जाम्पल के साथ जब सारी चीजों को हम समझेंगे तो वो चीजें और बेहतरीन तरीके से हमें समझ में आएंगी और आपको परेशान होने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी, ठीक है। चलिए हम्म, अब हम लोग देखेंगे किसके बारे में, प्रॉफिट, प्रतिशत प्रॉफिट के बारे में, प्रतिशत लाभ के बारे में, प्रतिशत लाभ के बारे में, जिसे हम क्या बोलते हैं, जिसी को हम बोलते हैं प्रॉफिट, ठीक है, प्रॉफिट के बारे में। तो भैया आपको ध्यान रखना है, प्रतिशत लाभ या परसेंटेज प्रॉफिट बराबर आपका होता है जो आपको लाभ हो रहा है या आपको जो प्रॉफिट हो रहा है उसको आपको ऊपर रखना है, प्रॉफिट को ऊपर रखना है। अब ये बताइए, अगर आप सौ रुपये में वस्तु को खरीद कर एक सौ बीस रुपये में बेच रहे हैं तो आपको लाभ जो है सौ रुपये पे हो रहा है कि एक सौ बीस रुपये पे हो रहा है, हमें केवल इतना आपको बताना है।
किस पे आप लाभ कमा रहे हैं, इस सौ रुपये खर्च करके लाभ कमा रहे हैं या एक सौ बीस रुपये खर्च करके लाभ कमा रहे हैं? तो भैया सौ रुपये आपने खर्च किए थे, एक सौ बीस में आपने बेचा है, तभी आपको क्या हुआ है, प्रॉफिट हुआ है भैया। तो आप यहाँ पर बताएंगे कि हम क्या किए हैं, सौ रुपये का लाभ, सौ रुपये पर लाभ कमा रहे हैं, और सौ आपका था क्या, क्या था, तो सौ रुपये में आपने खरीदा था, तो ये आपका सीपी था, और ये क्या था आपका, ये एसपी था। तो आप अपॉन में रखेंगे, क्या रखेंगे, सीपी, क्योंकि सौ रुपये पे ही तो लाभ कमा रहे हैं। तो ये आपका, और चूंकि आपको परसेंटेज में निकालना है तो परसेंटेज वाले क्लास में बताए थे कि जैसे भी आपको परसेंटेज लगाना पड़े आप मल्टीप्लाई करके हंड्रेड कर दीजिए, वहीं तुरंत परसेंटेज लग जाता है। बस यही आपका फार्मूला हो गया। अभी एक एक एग्जाम्पल समझेंगे इसका भी, कि समझा दें इसी वक्त। चलिए पहले प्रॉफिट देख लेते हैं, एक एग्जाम्पल समझ लेते हैं। मान लीजिए कि आपने कोई वस्तु जो है कितने रुपए में खरीदी, मैं भैया पाँच सौ रुपए में खरीदी। कितने रुपए में खरीदी, पाँच सौ रुपए में खरीदी। और तो अगर आपने खरीदी तो ये आपका क्या हुआ, सीपी ही तो हुआ। पाँच सौ रुपए में आपने खरीदी तो ये आपका सीपी हुआ। अब आप क्या कर रहे हैं, इसको पाँच सौ पचास रुपए में बेच दे रहे हैं। कितने रुपए में बेच दे रहे हैं, पाँच सौ पच्चीस पचास रुपए में बेच दे रहे हैं। तो ये आपका क्या हो जाएगा, एसपी हो जाएगा। ठीक है, अभी देखिए पाँच सौ रुपये में खरीद रहे हो, पाँच सौ पचास रुपये में बेच दे रहे हो। अब परसेंटेज लाभ आपको बताना है, प्रतिशत लाभ बताना है, यानी परसेंटेज में प्रॉफिट आपको बताना है मेरे प्यारे दोस्त। तो आप क्या करेंगे, आप क्या करेंगे कि पहले देखेंगे कितने का लाभ हो रहा है। तो पाँच सौ पचास बताए क्या थे, प्रॉफिट बराबर होता है एसपी माइनस सीपी। एसपी पाँच सौ पचास है, पाँच सौ पचास में से पाँच सौ को माइनस करेंगे तो पता चला पचास रुपये का लाभ हो रहा है। तो जो लाभ हुआ उसको हम ऊपर रखेंगे। अब आपको बताया क्या है, सीपी को आपको नीचे रखना है, तो सीपी आपका है कितना, पाँच सौ है भैया, और मल्टीप्लाई क्या कर देंगे, सौ कर देंगे, क्योंकि हमें उत्तर परसेंटेज में बताना था। ठीक है, डबल जीरो से डबल जीरो कट जाएगा, पाँच एक कम पाँच और पाँच नहीं में पचास, मतलब कि आपको प्रॉफिट कितने का हो रहा है, दस परसेंट का हो रहा है। समझ में आई बात? पाँच सौ की वस्तु खरीदी, पाँच सौ पच्चीस में बेच दी, पचास रुपए का लाभ हो रहा था तो उसको ऊपर रख दिया, सीपी को नीचे रखा, मल्टीप्लाई हंड्रेड करके और परसेंटेज लगा दिया, उसी को काटे, पता चला दस परसेंट का आपको क्या हो रहा था, लाभ हो रहा था। तो ये आपका हो गया प्रॉफिट का फार्मूला। अभी एक बार सारी चीज़ें समझाते हैं, फिर उसके बाद आपके साथ क्वेश्चंस भी सॉल्व करेंगे। लगभग दस बारह क्वेश्चन सॉल्व कर लेंगे तो चीज़ें आसान हो जाएंगी आपको समझने में। ठीक है, चलिए अब आपको निकालना है प्रतिशत हानि। प्रतिशत लाभ तो आपने निकाल लिया, अब क्या निकालेंगे, प्रतिशत हानि निकालेंगे, जिसको हम क्या बोलते हैं, लॉस बोलते हैं भैया।
तो लॉस में आपको वही ध्यान में रखना है, आपने प्रॉफिट निकाला था तो पी को ऊपर रखे थे, मतलब प्रॉफिट को ऊपर रखे थे, लाभ को ऊपर रखे थे। अब आप लॉस निकाल रहे हैं, हानि निकाल रहे हैं, तो आपको लॉस को ऊपर यानी हानि को ऊपर रखना होगा। अब भैया एक बात बताओ कि आप किसी सामान को जो है क्या कर रहे हो, सौ रुपये में खरीद रहे हो, कितने रुपए में खरीद रहे हो, सौ रुपये में, ये आपका सीपी है, ठीक है। और उसी सामान को आप अस्सी रुपये में बेच दे रहे हो, कितने रुपए में बेच दे रहे हो, अस्सी रुपये में बेच दे रहे हो, ये आपका एसपी है। अब बताओ आपको घाटा लग रहा है, नहीं घाटा लग रहा है? घाटा मतलब हानि हो रही, नहीं होना, हानि हो रही, कितने की हानि हो रही है, बीस रुपए की हानि हो रही है आपको, ठीक है। तो अब आप ये बताओ कि हानि आपको इस अस्सी रुपये में हो रही है कि इस सौ रुपये में हो रही है? क्या आपने अस्सी रुपये लगाया फिर आपको हानि हुई, या आपने सौ रुपये खर्च किए थे तब आपको हानि हुई? अस्सी रुपये खर्च किए थे तो हानि हुई कि सौ रुपये खर्च किए थे तब हानि हुई? मेरे प्यारे दोस्त, मेरे भैया, मेरे बड़े भाई, मेरे छोटे भाई, जो कोई भी हो, भाई बहन हो, ध्यान में रखो कि आपने सौ रुपये खर्च किया था और अस्सी में बेचा था, इसलिए आपको क्या हुआ मेरे प्यारे दोस्त, हानि हुई। तो सीपी यहाँ पर आपको फिर नीचे रख देना होगा, आपको ध्यान में रखना है, लॉस को ऊपर रखा और सीपी को नीचे रखोगे और मल्टीप्लाई क्या कर दोगे, हंड्रेड कर दोगे। जैसे ही हंड्रेड करोगे परसेंटेज लग जाएगा, यही आपका फार्मूला हो गया। एक चीज आपने नोटिस की, भैया यहाँ पर भी सीपी आ गया, यहाँ पर भी सीपी आ गया, ये क्या माजरा है? तो भैया एक कारण तो आपको हमने बता दिया कि सीपी क्यों आया, यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है, ये एक तरीका बता दिया। भैया एक आध कारण और बता देते तो और बढ़िया रहता, तो चलो एक कारण आपको क्या करते हैं और बता देते हैं। ध्यान दीजिएगा कि जो सीपी होता है मेरे प्यारे दोस्त, ये सीपी जो होता है ये हमेशा क्या होता है, कांस्टेंट रहता है, इसकी वैल्यू कभी चेंज नहीं होती है। मान लीजिए कोई वस्तु आपने सौ रुपये में खरीद ली तो अब आपकी इसकी वैल्यू सौ रुपये ही रहेगी, सीपी हमेशा सौ रुपये होगा। जो एसपी है ये आपका चेंज हो सकता है। मान लीजिए आपने दस दस रुपये में, दस दस रुपये में कितनी कलमें, पंद्रह कलमें खरीदी, कितनी कलमें खरीदी, पंद्रह कलमें खरीदी, तो आपका रेट कितना लगा, आपका पैसा मतलब वहां पर कितना खर्च हुआ, आपका सीपी पता चला कि भैया डेढ़ सौ रुपये है। लेकिन आप क्या कर रहे हैं, उसी कलम को आप बढ़ा चढ़ा के बेच रहे हैं। मान लीजिए पांच कलम आपने कितने रुपए में बेची, पांच कलम आपने बारह रुपए में बेची, ठीक है। उसी तरीके से मान लेते हैं कि आपने जो है पांच कलम जो अगली थी उसको आपने कितने रुपए में बेची, पंद्रह रुपए में बेची। फिर मान लेते हैं पांच कलम आपने कितने में बेची, आठ रुपए में बेची। तो अभी आप देखें बारह पंचे साठ, पंद्रह पचे पचहत्तर, आठ पंचे चालीस। तो अभी आप इनको जोड़ेंगे तो पता चलेगा पाँच और छः चार दस सात सत्रह, यानी कितने में बेच रहे हैं, एक सौ पचहत्तर रुपये में बेच रहे हैं। तो अभी क्या हुआ, आप एक चीज़ देख पाए होंगे कि जो इसका सीपी था, सीपी एक पेन का कितना था, दस रुपये था, वो बिल्कुल भी परिवर्तित नहीं हुआ, वो दस रुपये ही रहा। लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बार सीपी बारह रुपये हो गया, एक बार सीपी पंद्रह रुपये हो गया और एक बार सीपी आपका कितना हो गया, आठ रुपये हो गया। तो सीपी हमेशा बदलता रहता है, एसपी एक बार होता है और वही हो जाता है, जो आपने रुपए खर्च किए वही आपका सीपी रहेगा और वही हमेशा रहने वाला है। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, सीपी को हमेशा नीचे रखते हैं। अगर कोई चीज़ हिलती हो तो उस पर न्यू नहीं बनाया जाता है, नहीं तो क्या होगा, घर गिर सकता है। हम न्यू इस तरीके से बनाते हैं कि उसे हिलना ना पड़े। तो ये आपका न्यू है और न्यू कभी हिलनी नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी, आई होप। अब हम क्या करते हैं कि दो दो क्वेश्चन, चार चार क्वेश्चन क्या करते हैं, देख लेते हैं एक एक चीज पे, ठीक है। चलिए छोटे से छोटे क्वेश्चंस को स्टार्ट करेंगे और जो दो चार क्वेश्चन दस क्वेश्चंस हो सकते हैं, क्योंकि वीडियो जो इंट्रोडक्शन वीडियो है ये आपकी ज़्यादा लंबी नहीं होने पाएगी, ठीक है। क्वेश्चंस वाली वीडियोस लंबी होंगी क्योंकि वहां पे धड़ल्ले के साथ हम क्या करेंगे, धुआंधार क्वेश्चन हौंक देंगे एकदम से, देखा जाएगा। <laughs> ठीक है, चलिए मान लीजिए पहला प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि किसी व्यक्ति ने क्या किया भैया, किसी व्यक्ति ने, क्वेश्चन क्या लिखे, क्वेश्चन पूरा नहीं लिख रहे हैं, बस आपको समझा दे रहे हैं। किसी व्यक्ति ने एक वस्तु को कितने में खरीदा, मान लीजिए छह सौ रुपए में खरीदा है। छह सौ रुपए में क्या किया है, खरीदा है, और उसी वस्तु को वो कितने रुपए में बेच रहा है, उसी वस्तु को वो सात सौ बीस रुपए में बेच रहा है, सात सौ बीस रुपए में बेच रहा है। अब यहां पर आपको तीन चीजें बतानी है। ये आपका सीपी है, पहली बात आप ध्यान रखिएगा क्योंकि इसमें छह सौ रुपए का उसने खरीदा था, सात सौ बीस रुपए का बेच रहा है, तो ये आपका एसपी है। पहले तो आपको ये बताना है कि उसको प्रॉफिट कितने रुपए का हुआ, दूसरा आपको बताना है कि प्रॉफिट परसेंटेज में कितना हुआ, ठीक है। तीसरा बताना है क्या आपको चीजें समझ में आ रही हैं कि नहीं, क्या चीजें समझ आ रही हैं या नहीं, ठीक है। ये तीन प्रश्न आपको जवाब देने हैं। पहला तो आपको बताना है कि उसको प्रॉफिट कितने रुपए का हो रहा है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि वस्तु को कितने रुपए में उस व्यक्ति ने खरीदा था, छह सौ रुपए में खरीदा था। उस व्यक्ति ने नहीं, मान लीजिए आपने ही खरीदा था, छह सौ रुपए में किसी वस्तु को आप खरीदे थे और सात सौ बीस रुपए में बेच दे रहे हो, ये बताओ कितने रुपए का लाभ हुआ। तो भैया आप कहोगे कि सर जी हम क्या करेंगे, छः सात सौ बीस में से छः सौ रुपये माइनस करेंगे, तो सात सौ बीस में से जब छः सौ को माइनस करेंगे तो पता चलेगा एक सौ बीस रुपये का प्रॉफिट हुआ है। एक सौ बीस रुपये का क्या हुआ है, प्रॉफिट हुआ है। प्रॉफिट को दिखाने के लिए आप यहाँ पर प्लस का भी प्रयोग कर सकते हैं कि प्लस की है मतलब कि एक सौ बीस रुपये हमें ज़्यादा मिला है। लॉस को दिखाना होगा तो आप माइनस कर दीजिएगा। अब दूसरा प्रश्न आपसे पूछ रहा है कि ये बताइए परसेंटेज लाभ आपको बताना है कि प्रतिशत में उसको लाभ कितना प्राप्त हुआ। तो देखिए प्रॉफिट कितने का हो रहा है, एक सौ बीस रुपए का, तो एक सौ बीस को ऊपर रखेंगे। देखिए फार्मूला तो यही कह रहा है ना कि प्रॉफिट को ऊपर रखना है, सीपी को आपको नीचे रखना है, तो सीपी आपका कितना था, छह सौ था, तो छह सौ को नीचे में रखेंगे और मल्टीप्लाई कर देंगे हंड्रेड। क्या कर देंगे, हंड्रेड। यहीं से आपका परसेंटेज लग जाएगा भैया।
डबल जीरो से डबल जीरो कट जाएगा, छः एक कम छः, छः दूनी बारह और छः शून्यम शून्य, मतलब उसको प्रॉफिट कितने का हो रहा है, बीस प्रतिशत का हो रहा है। यहाँ पर आप लिखेंगे कितने का हो रहा है, बीस प्रतिशत का हो रहा है। दो क्वेश्चन तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गए क्योंकि ये दो क्वेश्चन बहुत आसान थे। तीसरा क्वेश्चन सबसे टफ क्वेश्चन है, क्या चीजें आपको समझ में आ रही हैं या नहीं आ रही हैं, तो ये आपको कमेंट सेक्शन में बताना होगा क्योंकि इसका जवाब मुझे नहीं आता है, मुझे नहीं आता है। अगर आपको आता हो, ज्यादा समझदार व्यक्ति हो तो आप इसका जवाब देकर देखिए, ठीक है। चलिए अब हम क्या करते हैं, हम्म, और क्वेश्चन देख लेते हैं ऐसे ही। ये तो मान लीजिए लाभ का रहा, एक आध दो क्वेश्चन हानि का भी देख लेते हैं, एक आध दो क्वेश्चन फिर लाभ का देख लेंगे, ठीक है। चलिए मान लेते हैं किसी व्यक्ति ने एक वस्तु को कितने रुपए में खरीदा मेरे प्यारे दोस्त, तो उसने खरीदा आठ सौ रुपए में। कितने में खरीदा, आठ सौ। अब खरीदा तो ये इसका सीपी हो गया, सीधी सी बात है, खरीदा तो सीपी हो गया। अब मान लीजिए वो उसको बेच कितने में रहा है, तो वो उसको बेच रहा है सात सौ साठ रुपए में। कितने में बेच रहा है, सात सौ साठ रुपए में उसको बेच दे रहा है। ये आपका एसपी हो गया। अब आपको ये देखिए आठ सौ रुपए में खरीद रहा है, सात सौ साठ रुपए में बेच रहा है, उसको प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है, तो देखने से ही पता चल रहा है कि आठ सौ में खरीदा, सात सौ साठ में बेच रहा है, तो लॉस हो रहा है। तो पहला क्वेश्चन आपको बताना है कि लॉस कितने रुपए का हो रहा है, ठीक है। ये सब रुपया हैं, ये सब क्या है, रुपया हैं। तो यहाँ पर आपको बताना है कि लॉस जो है रुपए में आपको बताना है कितने का हो रहा है, और दूसरा आपको बताना है कि प्रतिशत में लॉस कितने का हो रहा है, कितने प्रतिशत का लॉस हो रहा है। दो क्वेश्चंस आपको यहाँ पर बताने हैं। पहला क्वेश्चन आपका पूछ रहा है लॉस कितने का हो रहा है, तो भैया हम क्या करेंगे, सीपी में से सीपी में से एसपी को माइनस कर देंगे। सीपी है आठ सौ रुपये, उसमें से हमने क्या किया, एसपी कितना है सात सौ साठ रुपये है, इसको जब माइनस किया तो पता चला चालीस रुपये का क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। तो यहाँ पर आप लिखेंगे चालीस रुपये का क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। बड़ी अच्छा सवाल था, बड़े आसान से लग गया। उसके बाद पूछ रहा है प्रतिशत लॉस आपको बताना है। तो प्रतिशत लॉस में आपने देखा था भैया, क्या देखा था, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि लॉस को ऊपर रखते हैं, सीपी को नीचे रखते हैं, मल्टीप्लाई हंड्रेड कर देते हैं, ठीक है। लॉस कितने का हो रहा है, चालीस का हो रहा है। सीपी कितना है, आठ सौ है, मल्टीप्लाई क्या कर देंगे, हंड्रेड कर देंगे। यहीं से प्रतिशत आपका लग जाएगा डबल जीरो से डबल जीरो, आठ एक कम आठ, आठ पंचे चालीस, मतलब उसको कितने का हो रहा है, पांच प्रतिशत का क्या हो रहा है मेरे प्यारे दोस्त, लॉस हो रहा है, ठीक है। रुपए में बात करें तो चालीस रुपए का लॉस हो रहा है, और प्रतिशत में हम बात करेंगे तो कितने का हो रहा है, पांच प्रतिशत का उसको क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है, ठीक है। चीजें समझ में आ रही हैं कि नहीं आ रही हैं, ठीक है। हम्म, ये आपका क्या हो गया, दो क्वेश्चन हो गए। तीसरा क्वेश्चन हम देखते हैं, थोड़ा इसको और बढ़ा चढ़ा के। क्वेश्चन एग्जामिनर क्या करता है, इसको थोड़ा घुमाने की कोशिश करता है।
घुमाने की कोशिश क्या करता है? अब ये मत कहिएगा कि भैया मनाली ले चलेगा घुमाने, मनाली वाला नहीं, मतलब वो गोगा समझता है, बैदा एकदम से, हाँ, मूर्ख समझता है, इस तरीके से क्वेश्चन देता है। ये नहीं समझते कि हम लोग और ज़्यादा चालाक चालाक हैं, ठीक है। क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि एक व्यक्ति ने एक जो है साइकिल खरीदी। क्या खरीदी मेरे प्यारे दोस्त? साइकिल खरीदी। कितने में खरीदी? बारह सौ रुपए में खरीदी। कितने रुपए में खरीदी? बारह सौ रुपए में खरीदी। तो ये इसका क्या हुआ? सीपी हुआ। सीधी सी बात है। बारह सौ रुपए में एक साइकिल को खरीदी, ठीक है। वो साइकिल थोड़ा खराब थी तो उसको बनवाने में उसने कितने रुपए खर्च किए भैया? तो उसको बनवाने में उसने सौ रुपए खर्च किए। कितने रुपए खर्च किए? सौ रुपए उसको बनवाने में खर्च कर दिए। किसमें खर्च कर दिए? बनवाने में खर्च कर दिए, ठीक है। फिर पता चला कि जब वो घर पे पहुंचा तो भैया अभी साइकिल लेकर के आया था, उसने सौ रुपए भी खर्च किए थे। तो घर वाले कहने लगे भैया साइकिल लेकर आए हो, चाहे पुराने लेकर आए हो है, दस रुपए का अगर लड्डू ना लाओ तो बेकार है। तो उस बेचारे ने सोचा कि एक दो लड्डू में तो काम नहीं चलेगा, तो उसने सौ रुपए का क्या किया, लड्डू खरीद लिया। कितने रुपए में खरीद लिया? सौ रुपए में लड्डू खरीद लिया, ठीक है, जैसे हम लोगों के यहाँ होता है, सौ रुपए में उसने लड्डू खरीद लिया। अभी अब क्या कर रहा है कि वो कुछ दिन साइकिल को चलाता है, ठीक है, और चलाने के बाद उस साइकिल को वो कितने रुपए में बेच दे रहा है मेरे प्यारे दोस्त? तो वो बेच दे रहा है चौदह सौ सत्तर रुपए में। कितने में बेच दे रहा है? चौदह सौ सत्तर रुपए में बेच दे रहा है, ठीक है। तो ये आपका क्या हुआ? एसपी हो गया। अब आपको बताना है, तीन दो क्वेश्चन बताने हैं। पहला क्वेश्चन तो आपको ये बताना है कि उसको अगर प्रॉफिट हो रहा है या फिर अगर उसको लॉस हो रहा है, प्रॉफिट या लॉस हो रहा है तो कितने का हो रहा है। पहले तो बताइए प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है, अगर हो रहा है तो कितने का हो रहा है रुपए में, किसमें बताना है? रुपए में। दूसरा आपसे पूछ रहा है कि परसेंटेज में आपको बताना है कि प्रॉफिट और लॉस अगर दोनों में से जो कुछ भी हो रहा है वो कितने प्रतिशत का हो रहा है, आपको ये भी बताना है। दो क्वेश्चन आपसे पूछे गए हैं, बताइए। तो मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था कि सीपी केवल आपका यही नहीं होगा, अगर इन दोनों की बात ना की जाती तो केवल आपका सीपी बारह सौ होता, लेकिन अभी उसने सौ रुपए बनवाने में और सौ रुपए लड्डू में खर्च कर दिए, तो टोटल उसका सीपी हो जाएगा बारह सौ, एक तेरह सौ, एक कितना हो जाएगा? चौदह सौ रुपए हो जाएगा। चौदह सौ रुपए उसका क्या हो जाएगा? सीपी हो जाएगा। ये सीपी नहीं रहेगा। समझ गए बात को? अब सीपी उसका कितना है? चौदह सौ रुपए सीपी है उसका।
उस आदमी का चौदह सौ रुपये क्या है, सीपी है, या मान लीजिए आपका सीपी कितना है, चौदह सौ रुपये है, चौदह सौ सत्तर में बेच रहा है, चौदह सौ को लाया है, चौदह सौ सत्तर का बेच रहा है, तो उसको प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है? भैया देखने से ही पता चल रहा है प्रॉफिट हो रहा है। कितने का हो रहा है, सत्तर रुपए का, तो आप यहाँ पर लिख देंगे सत्तर रुपए का उसको क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। ठीक है, दूसरा चीज यहाँ पे पूछ रहा है कि प्रतिशत में आपको बताना है, तो कोई बड़ी बात नहीं है। सत्तर को हम क्या करेंगे, चूंकि प्रॉफिट को ऊपर रखते हैं, बटे में क्या करते हैं, सीपी को रखते हैं, चौदह सौ गुणे क्या हो जाएगा, सौ, डबल जीरो से डबल जीरो परसेंटेज लग जाएगा, चौदह पंचे सत्तर। बताइए बताइए फटाफट, समझ में आया कि नहीं समझ में आया? दो क्वेश्चन पूछे गए थे और दोनों क्वेश्चन के हमने जवाब दे दिया आराम से। ठीक है, चलिए तीसरा क्वेश्चन जो है पूछता है, क्या पूछता है ये भी बता देते हैं। एक ये आखिरी क्वेश्चन रहेगा, कल से हम क्वेश्चंस की सीरीज स्टार्ट करेंगे, एक एक क्वेश्चन को समझने का प्रयास करेंगे और जानेंगे कि क्या क्या पूछा जा सकता है। ठीक है, ये आखिरी क्वेश्चन है, इसका हो सकता है दो तरीका बता दें, दो टाइप से बता, मतलब दो क्वेश्चन इसी में करवा दें बस, उसके बाद वीडियो को समाप्त कर देंगे। हाँ, क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि एक व्यक्ति ने जो है किसी वस्तु को बीस प्रतिशत के हानि पर बेचा, कितने में बेचा, बीस प्रतिशत की हानि पर बेच दिया, बीस प्रतिशत की हानि पर बेचा। ठीक है, एक व्यक्ति ने एक वस्तु को बीस प्रतिशत की हानि पर बेचा, यदि उसका मेरे प्यारे दोस्त क्रय मूल्य, यदि उसका क्रय मूल्य, क्रय मूल्य का मतलब क्या होता है, सीपी होता है, इतना बड़ा थोड़ी लिखेंगे, लिखेंगे हम क्या, सीपी। यदि उसका सीपी मेरे प्यारे दोस्त कितना रहा हो, रहा होगा मान लीजिए दो हजार रुपये, कितना था, दो हजार रुपये। यदि उसका सीपी दो हजार रुपये रहा हो तो आपको उसका एसपी बताना है, मतलब कितने रुपए में बेचा था ये आपको यहां पर बताना है। ध्यान दीजिएगा, एक व्यक्ति किसी वस्तु को बीस परसेंट की हानि पर बेचता है, यदि उसका सीपी कितना रहा हो, कितना रहा हो, दो हजार रुपये रहा हो, तो आपको इसका एसपी बताना है। इसी के साथ दूसरा क्वेश्चन बनता है कि यदि भैया इसका लॉस, क्या लॉस जो है, हानि जो रहा है मेरे प्यारे दोस्त, वो रहा है एक सौ अस्सी रुपये, क्या रहा है, एक सौ अस्सी रुपये, तो आपको इसका एसपी भी बताना है और सीपी भी बताना है। तीसरा प्रश्न ये इसी पे चल रहा है। मान लीजिए ये एक भाई साहब हैं जो प्रधान है सर्वे सर्वा, उसके बाद ये लोग चल रहे हैं, इसका एक पहला क्वेश्चन इसी से बना है, दूसरा क्वेश्चन से भी इसी से बना है, इन्हीं का ही दो क्वेश्चन बना है। तीसरा क्वेश्चन हम ये बता देते हैं मेरे प्यारे दोस्त कि अगर इनका एसपी इस बार ले लेते हैं तीसरा प्रश्न में कि यदि एसपी इनका जो है पाँच सौ साठ रुपए रहा हो तो आपको सीपी बताना है। बताओ, तीन क्वेश्चन पूछे हैं। एक प्रश्न हमने बताया है कि एक व्यक्ति किसी वस्तु को 20% हानि पर बेचता है। पहला प्रश्न, अगर 20% के हानि पर बेचता है, यदि उसका एससीपी इतना हो तो एसपी क्या होगा। दूसरा, यदि उसको लॉस मतलब घाटा इतने का लग रहा हो तो उसका सेलिंग प्राइस मतलब कि विक्रय मूल्य और क्रय मूल्य क्या होगा। अगर तीसरा प्रश्न पूछ रहा है कि 20% की हानि पर बेच रहा है, अगर उसका जो विक्रय मूल्य है वो 560 रुपए है तो उसने खरीदे कितने का था, ये आपको यहाँ पर बताना है। तीन प्रश्न है, तीनों प्रश्नों को आपको क्या करना है, सॉल्व करना है। ठीक है, इसको मिटा देते हैं, यहीं पर सॉल्व करवा देते हैं। ठीक है, बहुत आसान तरीके से समझा रहे हैं। एक प्रश्न से कितने क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, मैं वो सारे क्वेश्चंस आपको यहां पर बताऊंगा। चलिए <clears throat> देखते हैं। हम्म, क्या बोल रहा है कि 20% की हानि पर बेचा गया। तो पहले तो हम एक तरीका देखेंगे कि इसको 100 मानकर लगाएंगे। क्या करेंगे, 100% मानकर लगाएंगे कि कोई वस्तु 100% की थी तो 100% की रही होगी, तो यानी कि 100% की अगर उसने खरीदी होगी तो वो उसका सीपी होगा। अब 20% का उसमें उसको घाटा लग जा रहा है, क्या हो रहा है, हानि हो रही है, तो वो कितने का बेच रहा है, 80% का बेच रहा है कि नहीं बेच रहा है। तो अगर 80% का बेच रहा है तो ये इसका एसपी हो गया परसेंटेज में। ठीक है, तो अब ध्यान दीजिए, अगर यहां पर इसका सीपी कितना है, 2000 रुपए है, और यहां पर सीपी क्या है, 100% है, तो यानी हम कह सकते हैं कि ये 100% जो है वो 2000 रुपए के बराबर है। समझ रहे हो, ये प्रतिशत में 100% बराबर होगा 2000 रुपए के। तो अगर इसी का हम 1% निकालें मेरे प्यारे दोस्त, मेरे भैया, तो 100 इधर मल्टीप्लाई में तो इधर डिवाइड में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा 2000 बटे सौ हो जाएगा, नहीं हो जाएगा, डबल जीरो से डबल जीरो कट जाएगा, तो 1% बराबर आपका निकल आया कितना, 20 रुपए के। 1% बराबर 20 रुपए के निकल आया। अब वो आपसे एसपी पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, एसपी पूछ रहा है, और एसपी है कितना, 80%। तो अगर इसको हम 80 कर दें किसी तरीके से तो यहाँ पर एक 80 से मल्टीप्लाई होगा, अगर यहाँ पर 80 से मल्टीप्लाई हो रहा है तो यहाँ पर भी 80 से मल्टीप्लाई होगा, तो यानी कि हमारा 80% जो होगा वो कितने रुपए के बराबर होगा, तो आठ दूनी सोलह और डबल जीरो लगा देंगे तो 1600 रुपए के क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। मतलब कोई व्यक्ति था जो 2000 रुपए में वस्तु को खरीद रहा था और बेच कितने में रहा था, 1600 रुपए में बेच रहा था। अगर यहीं पर उसने आपसे लॉस भी पूछ लिया, चलिए तीसरा क्वेश्चन भी इसी में जोड़ लेते हैं कि उसने लॉस भी पूछ लिया कि कितने का लॉस हो रहा था मेरे प्यारे दोस्त, तो 2000 का खरीद के अगर 1600 में बेच रहा है तो लॉस कितने का हो रहा है, तो यहाँ पर तो पहले आप लिखेंगे 1600 रुपए में वो बेच रहा है। ठीक है, अब 2000 में खरीद के 1600 में बेच रहा है तो खरे लॉस कितने का हो रहा है, तो लॉस हो रहा है 400 रुपए का। ठीक है, ये आपका पहला क्वेश्चन यहां पर क्या हुआ, डन हो गया। ठीक है, क्या हो गया, डन हो गया। दूसरे प्रश्न की ओर चलते हैं। दूसरा प्रश्न क्या पूछ रहा है, ठीक है, क्या पूछ रहा है, दूसरा प्रश्न क्या पूछ रहा है, चलिए ठीक है, अब दूसरा प्रश्न आपसे यहाँ पर मेरे प्यारे दोस्त आपसे पूछ रहा है कि लॉस कितने का हो रहा है, 180 का, और यहाँ पर लॉस कितना हो रहा है, 20% का। वही चीज फिर से लगाएंगे, या उसका दूसरा तरीका भी बता दें, इसका दूसरा तरीका कल बताएंगे, थोड़ा ट्विस्ट होना आवश्यक है, ठीक है, कल बताएंगे दूसरा तरीका, आज केवल एक ही तरीके पे सॉल्व करते हैं। देखिए यहां पर इसको हानि कितने की हो रही, 20% की, और यहां पर हानि कितने की हो रही, 180 रुपए की। तो यानी हम कह सकते हैं, कह सकते हैं कि 20% जो है हानि बराबर है 180 रुपए की, मतलब जो 20% में हानि होती है वो रुपए में कितनी की हो रही है, 180 की हो रही है। तो 1% बराबर हम निकालेंगे कि नहीं निकालेंगे, तो ये हो जाएगा 180 बटे में 20, जीरो से जीरो कट जाएगा, दो एकम दो और दो नवा अट्ठारह, मतलब कि 1% बराबर हमारा निकल के आया क्या, 9 रुपए के, ठीक है। अब उसमें पूछा क्या गया है, एक बार एसपी पूछ रहा है, एक बार सीपी पूछ रहा है। तो एसपी देखिए ध्यान दीजिए कि अगर कोई वस्तु 100% की आपने खरीदी होगी तो एसपी आपका क्या हुआ, सीपी क्या हुआ, सीपी आपका हुआ 100%। और अगर उसमें 20% का उसको घाटा लग रहा है, मान लीजिए 20 का उसको, उसको लॉस हुआ, तो बेचेगा कितने का, 80% का, तो 80% का बेचेगा तो उसका वो एसपी क्या हुआ, 80% हो गया। इसको आपको यहाँ पे ध्यान में रखना है। सीपी कितना है, सीपी 100% है और एसपी 80% है। तो एक बार हम 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें सीपी पता चल जाएगा, एक बार 80 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें क्या पता चल जाएगा, एसपी, ठीक है। तो इस बार क्या करते हैं, 100 से मल्टीप्लाई करते हैं। 100 से मल्टीप्लाई किए तो पता चला 100%, 100% क्या था, सीपी था, तो सीपी बराबर 900 रुपया के, कितने के हो गया, 900 रुपए के हो गया, ठीक है। तो यानी कि आप यहां पर बता सकते हैं उसका सीपी कितना निकल के आया, 900 रुपए निकल के आया, ठीक है। चलिए दूसरा प्रश्न इसी पे पूछ रहा था कि भैया ये बताओ कि इसका एसपी कितना होगा, एसपी कितना है, 80% है, तो अभी 1% बराबर कितना निकाले थे, 9 रुपए के निकाले थे, यही तो था, 9 रुपए के निकाले थे। तो 80 से इधर भी मल्टीप्लाई कर देंगे और 80 से इधर भी मल्टीप्लाई कर देंगे, तो हमारा 80% बराबर क्या निकल के आ गया, 80% बराबर आठ नौ बहत्तर, सात सौ बीस रुपया के, ठीक है। तो 900 रुपए में खरीद रहा है और 720 रुपए में बेच रहा है, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। इस तरीके से ये आपका दूसरा क्वेश्चन भी क्या हो गया, क्लियर हो गया, डन हो गया, ठीक है। डन हुआ कि नहीं हुआ। अब हम बात करते हैं तीसरे प्रश्न के बारे में। तीसरा प्रश्न क्या पूछ रहा है, तीसरे प्रश्न में भी एक चीज जोड़ लीजिएगा, अभी केवल यहाँ पे सीपी पूछा गया है, सीपी के साथ में यहाँ पर लॉस भी जोड़ लीजिए कि वो लॉस भी पूछ रहा है, ठीक है। ध्यान दीजिए यहाँ पर देखिए, कोई व्यक्ति एक वस्तु को 20% के हानि पर बेचता है तो उसको उसका जो एसपी है वो कितना हो जाता है, 560 रुपए हो जाता है। यहां पर अगर 20% के हानि पर बेचेगा, 100% मानकर लगाएं तो उसका एसपी कितना आ रहा है, 80% आ रहा है। तो यानी हम कहेंगे कि 80% जो है वो बराबर है कितने रुपए के बराबर है, तो वो आपका 560 रुपए के बराबर है, यही तो होगा। तो यानी एक परसेंट बराबर जब हम निकालेंगे तो एक परसेंट बराबर हो जाएगा 560 बटे अस्सी के, जीरो से जीरो काटेंगे, आठ एक कम आठ, आठ सते छप्पन, तो एक परसेंट बराबर हो जाएगा सात रुपए के। और चूंकि उसने क्या पूछ रखा है, सीपी पूछ रखा है, एक बार सीपी पूछा है, एक बार लॉस पूछा है, तो सीपी तो हमें पता है हंड्रेड परसेंट है और लॉस कितना है, बीस परसेंट है। तो एक बार हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, एक बार बीस से मल्टीप्लाई करेंगे। तो पहले हंड्रेड से करते हैं, इस तरफ भी सौ से, इस तरफ भी सौ से गुणा, तो ये हो जाएगा सौ परसेंट बराबर हो जाएगा सात सौ रुपया के। कितने के हो जाएगा, सात सौ रुपये के हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ रही चीजें। अगर वही चीज आपसे पूछ लिया लॉस, यहां पर लिख देंगे सात सौ रुपये का क्या हो रहा है, सात सौ रुपये की उस वस्तु को उसने खरीदा था। लॉस पूछ रहा है तो दोनों तरफ हम मल्टीप्लाई करेंगे बीस से, तो एक परसेंट बराबर कितना निकला था, सात रुपये के निकला था। ठीक है, अब उसमें हम क्या करेंगे, बीस से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा बीस परसेंट बराबर सात दूनी चौदह, एक सौ चालीस रुपये का उसे क्या हो रहा है, लॉस हो रहा है। कितने का हो रहा है, एक सौ चालीस रुपये का लॉस हो रहा है। लीजिए, एक ही प्रश्न से हमने कितने प्रश्न करवा दिए, एक प्रश्न, दो प्रश्न, तीन प्रश्न, चार प्रश्न, पांच प्रश्न, छह प्रश्न। एक ही बात पे हमने छह प्रश्न आपसे करवा दिए और छह के छह चीजों आपको समझ में आ गई होंगी I hope. वो भी ये एक तरीका था, केवल केवल एक तरीका तरीका था जो अभी हमने आपको बताया है। इन छह के छह प्रश्नों के एक और तरीके हैं, अगर वो भी मैं बताऊंगा तो आपके टोटल बारह प्रश्न हो जाएंगे, लेकिन वो मैं आज बताने वाला आपको नहीं हूं। कब बताऊंगा, कल के क्लास में बताऊंगा। ठीक है, चलिए, I hope ये सारी चीजें आपको यहां पर क्लियर हो गई होंगी भैया। अगर क्लियर हो गई हैं तो आपको कहने की जरूरत, मतलब मुझे कहने की जरूरत नहीं, आपको क्या करना है। हाँ, अरे बहुत समझदार हो तुम लोग, बताए ना, तुम लोग पुरुष नहीं हो ना भैया, पुरुष ना ही हो तुम सब, महापुरुष हो। हाँ हाँ, चलिए, तो क्या करते हैं, तो ठीक है, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए जोश नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।